हलो दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं हम एक डेड लेप्टॉप में से डेटा कैसे निकाले यह मेरे पास एक डेल का लेप्टॉप है जो डेड है जो पूरे का पूरा डेड है दोस्तों इसका मतरबोर्ड चला गया देखो मैं अब इसे ओपन करता हूं देखो यहां पर मैं स्विच दबाताओ इसकी कितने बार पर स्विच दबाओ तो भी यह चालो नहीं होगा दोस्तों क्योंकि यह डेड लेप्टॉप है इसका मतरबोर्ड चला गया है और इसका खर्चा भी ज्यादा है तो अब मैं आपको सिखाऊंगा इस डेड लेप्टॉ इस लेप्टॉप की हाट डेक्स को निकालना पड़ेगा कोई भी लेप्टॉप में हो दोस्तों वो डेड हो तो उसमें से डेटा निकालने के लिए उसकी हाट डेक्स को सबसे पहले हमें निकालना पड़ता है इसकी हाट डेक्स को अब हम निकालते हैं इसके बैक साइड मे दोस्तो इस लेप्टॉप की हाट डेक्स है तो मैं इसकी बेकसाइड में चाहता हूँ यह रही दोस्तो इसकी बेकसाइड और इस पैनल देखो इस प्यानल के निचे यह रही प्यानल दोस्तों इस प्यानल के निचे यह लेप्टॉप की हाट डिक्स है दोस्तों अब हमें इसे निकालना है कुई काई बार दोस्तों कई laptop में यहां एक पैनल होथी है उसके निचे होती है इस side होती है तो generally दोस्तों back side में किसी भी जगह laptop की hardware हो सकती है आपको उस hardware को निकालना है अब इस screwdriver की मदद से इस hardware को इस पैनल में से निकालता यह निकला दोस्तों यह रही देखो दोस्तों इसकी हाट डिक्स अब मैं इसे यहाप एक स्कुरू बना हुआ है देखो इस कुरू को निकलते ही यह हाट डिक्स को मैं बहर निकलूँ देखो दोस्तों निकली यह देखो दोस्तों जेस की हाट डिक्स निकल गई यह देखो दोस्तों सीगेट किये और करीब 500 GB किये दोस्तों यह सीगेट किये 500 GB किये जेसकी हाट डिक्स निकल गई यह दोस्तों अब हम क्या करेंगे अब दोस्तों हम यह हाट डिक्स पर से यह कवर हटाते हैं यहापर भी स्कुरू है स्कुरू को हम दूर करते हैं यहापर भी एक स्कुरू बना हुआ है इसे अब हम कटाते हैं कि दोनो स्कुरू निकाल दिये दोस्तो अब हमने तो यह देखो यह अलाग हो गया इसका क्यासी क्यासी महत ही इसंसे हाट डिक्स निकलने के लिए दोस्तो हमें यह किए टेराबाइट कंपनी का केसिन आता है दोस्तो वो खरीदना पड़ेगा यह दोस्तो ओनलाइन एमेजन पर 300 रुपे के आसपास मिलता है दोस्तो लेकिन आप ओफलाइन मिंस के आपके आसपास की जो कॉंपेटर की स्वाप है वहां से आप इसे खरीद हो हाट डेक्स हो लेप्टाप की कोई भी हाट डेक्स हो दूस्तो उसका डेटा आप आसाण इसे निकाल सकते हो दूस्तो और इसके साथ दूस्तो ये के USB Cable आता है और एके Screw Diver आता है ये तीन चीच दूस्तो इसके साथ आती है DA,는 Casing USB Cable स स्क्रू डाइवर अब इसका यूज कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूं ये स्क्रू डाइवर की मदद से ये जो श्क्रू है ना उसे हमें निकाल देने हैं यहां से अब दूस्तों यह भी निकल दिया दोस्कुरू निकल दिये अब दोस्तों इसमें से हमें किसीन के यह सोकेट को बाहना निकलना है यह हाट डिक्स का सोकेट है दोस्तों तो देखो यहाँ पे दोस्तों हमारी हाट डिक्स लग जाएगी यहाँ एरो का निसान भी बना हुआ है कैसे हम हाट डिक्स को लगाएंगे वो दिखाता है तो यह रही दोस्तों हाट डिक्स अब हम इसे यहाँ पे देखो यहाँ पे छोटा वाला सोकिट है बड़ा वाला है यह दोनों बने हुए है इसमें दोस्तों इस तरीके से हम यह छोटा वाला है यह इस तरफ आएगा बड़ा वाला इस तरफ आएगा तो देखो छोटा वाला के हम इस तरीके से लगाते हैं केस इनको देखो अब ध्यान से देखो दोस्तो लगा दिया अब हमें लगा दिया अब क्या करना है दोस्तो इस किसिन को हमें इस सॉकेट को हमें इसमें डाल देना है इस कवर में कवर में डाल दिया अब देखो हमें यहां पर जो स्कुरू बने हुए है वो स्कुरू लगा देने लगा दिये दोस्तों दोस्क्रू लगा दिये यह रहा और दुसरा है दोनों साइड लगा दिये अब दोस्तों हमें इस केबल को जहां पर देखो जहां पर केबल का कनेक्टर है यह रहा देखो दोस्तों त्यांत से देखो कि अधुस्त ने केबल का कनेक्टर अब मैं इसमें एक केबल को लगा देता हूँ लगा दिया है अब एक केबल को कोई भी कॉम्पुटर में या कोई भी लेप्टॉप ने लगाएंगे तो हमारी हाट्डिक्स उसमें ओपन हो जाएंगी दोस्तों पेंड्राइव की तरह तो अब हम इस हाट्डिक्स का पेंड्राइव की तरह यूज कर पाएंगे तो देखो हुआ दोस्तों अब में एक लेपटॉप लाताओ और उसमें अब हम इसका डेटा को उपन करते हैं ये रहा दोस्तों एक विंडू का लेपटॉप इसमें हम इसे उपन करते हैं उपन करने के लिए दोस्तों इस कनेक्टर को हम ज्यस्बी पॉर्ट में डालेंगे यह रहा इसका ज्यस्बी पॉर्ट मैं आपको बताता हूँ इसे निकाल के यह है इसका यह यूएस्बी पॉर्ट में डाल दिया दोस्तों यहां पर देखो यहां टिक्स उपन हो जाएंगी सांद आया इस्टॉल हो रहा है इसके ड्राइवर यह हो गई दोस्तों यहां पर देखो यहां डिक्स खुल गई है अब यह खुल गई है आडिक्स दोस्तों देखो यह खुल गई है इसका यह थ्रेडी वाल पर करके डेटा है दोस्तों यह हो गई है यह करीब 500 जीबी की थी अब देखते है यहां पर माई कॉम्पिटर में उपन करते है यह यह तीन ड्राइव दोस्तों नई आ गई है यह यह और यह यह करीब 500 जीबी की हो जाती है दोस्तों अब देखते है इसमें क्या पड़ा हुआ है देखो यहां पर फर्स्ट ड्राइव में सेंपल पिच्चर पड़े हुए है लास्ट ड्राइव में दोस्तों यह कुछ नहीं है इसमें इसमें 3D बॉल पेपर करके कुछ फोटा हाडडिक्स हो लेफटप की साटा हाडडिक्स को हम आखानेंसे इस तरीके से उपन कर सकते हैं दोस्तों यह रहे है दोस्तों हाडडिक्स देखो इस तरीके से मैंने कनेक्ट किया है USB की तरह दोस्तों आप terebyte psink की मदद से दोस्तों लेटोप के कोई भी साथा हार्डिक्स तो उसको यूएस्वी की तरह भी यूज कर सकते हो fun and gone would be to use डियूज कर सकते हो आप का लेटोप 0 लेड़ हो जाता है तो आहँ हार्डिक्स को आप इस तरीके से थरा की तरह इस किसिंग की मदद से यूज कर सकते हो दोस्तों तो ये दोस्तों इसको बाई करने के लिंक नीचे मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में रखे हुए जहाँ पर जाके आप इसे आसानी से बाई कर सकते हो दोस्तों तो बस दोस्तों मेरे आज के वीडियो में इतना है मैं आज आपको यह डेल के डेड लेपटाप में से कैसे डेटा निकालते हैं वो मियाने आज आपको बताया मेरा यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक करो अपने दोस्तों के साथ सेर करो और कुछ व्यच्चन हो तो नीचे कॉमेट बॉक्स में कॉम अजय दोस्तों के साथ सुटाप करो तोस्तों क्या हुआएधार यह वीच्चन हैं आपको यह वीच्चा कॉमेटाप में आपको पुमेरे